गाड़ी आपको खड़ी करके दिखाता हूँ पहले, ठीक है। बिल्कुल थोड़ा सा दो तीन इंच का डिफरेंस होगा। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल टच होने वाला है ओ आर वी एम इससे। अब ये ज़्यादा तेज़ आवाज़ करने लगे तो इससे ज़्यादा पास में जाऊँगा तो गाड़ी टच हो जाएगी। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस है अभी, आप यहाँ तक भी जा सकते हैं। लेकिन नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रजत और आज मैं आपको सिखाने वाला हूं कि अपनी गाड़ी के साइड जजमेंट, राइट लेफ्ट और सामने का बैक का जजमेंट कैसे करा जाए। तो आज मैं आपको उसी के ऊपर वीडियो बना के दिखाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले मैं आपको लेफ़्ट साइड का जजमेंट बताता हूँ हमें कैसे करना है। अभी आपको बाहर का व्यू आ रहा होगा। देखिए मैं इस, ये जो हमारा पिलर है, खंबा है, ये इसके बगल में से आपको बिल्कुल अपना ओ आर वी एम बस थोड़ा थोड़ा सा रह जाएगा, बिल्कुल बगल में से इसके गाड़ी निकाल कर दिखाऊंगा। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि मैंने ये कैसे किया। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल टच होने वाला है ओ आर वी एम इससे, ठीक है। मैं थोड़ा सा इधर करके गाड़ी निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों इतना ज़्यादा जजमेंट मुझे ये गाड़ी चलाते चलाते काफ़ी टाइम हो गया है, तो इसलिए आया है। अब मैं इसके साथ आपको बैक करके भी दिखाता हूँ। शीशे में मैं पूरा देख रहा हूँ, काफ़ी जगह हो गई है। ये देखिए, ये देखिए, मैंने बैक कर ली गाड़ी, ठीक है। और मैं गाड़ी साइड में लगा देता हूँ। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि मैंने ये सब किया कैसे। तो दोस्तों यहाँ पर जो आप ओ आर वी एम देख रहे हैं, इससे आप अपने साइड का अंदाज़ा लगा सकते हैं। अगर बैक कर रहे हैं, इसमें से देख सकते हैं कि गाड़ी में कितनी जगह अभी बच रही है। पीछे जैसे गाड़ी जा रही है, अभी देखिए रोड के किनारे बिल्कुल नहीं है। वहाँ पे ब्लू कलर का पाइप दिख रहा होगा आपको। मैं उसके साथ आपको बैक करके लगा के दिखाता हूँ, एक मिनट, ठीक है। ये देखिए हमारी गाड़ी उस पाइप के पास जा रही है, आपको बिल्कुल भी अब जगह नहीं दिख रही। आप स्टीयरिंग ऐसे घुमा सकते हैं दूसरी तरफ, और ये देखिए उसके बिल्कुल किनारे पे गाड़ी आ गई, ठीक है। तो ये सब तो दोस्तों मुझे अंदाज़ा हो गया है टाइम के साथ। अब मैं आपको एक तरीका बताता हूँ जिससे कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो मैं बिगनर्स के लिए बताता हूँ। देखिए पहले तो आप अपनी ये जो स्टीयरिंग है इसी की अंदाजे से चलें कि ये गाड़ी के अगर रोड के अगर किनारे आ रहा है, मतलब इसका जो ये है आपको दिख रहा होगा व्यू जो आ रहा है, ये अगर रोड के किनारे आ रहा है जहाँ ये लड़का खड़ा है, तो मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट, स्टीयरिंग के उससे मैं आपको करके दिखाता हूँ। आपको अगर बैक का देखना है तो आप इस मिरर में से देख सकते हैं पूरा, ठीक है।
ये देखिए दोस्तों, अभी मेरे ख्याल से गाड़ी हमारी पूरी रोड की लाइन पर लग चुकी है, बिल्कुल साइड में। अब मैं आपको उतर के भी एक बार दिखा देता हूँ, गाड़ी बिल्कुल रोड के किनारे है। और ये मैंने कैसे किया आपको ये अंदाज़ा देखिए, हमारा जो स्टीयरिंग का ये है ये बिल्कुल रोड के किनारे पे आ रहा है, दिख रहा होगा आपको ये चीज़ बिल्कुल रोड के किनारे पर आ रही है और बाहर से भी वो रोड के किनारे पर आ रही होगी। हमारे जो लेफ्ट टायर है, देखिए दोस्तों बिल्कुल रोड के किनारे पर लेफ्ट टायर हमारे हैं, ठीक है। फ़ोन थोड़ा सा टेढ़ा हो रहा है दोस्तों बार बार, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा अगर व्यू में कुछ दिक्कत आ रही हो तो। तो दोस्तों ये था हमारे लेफ्ट साइड का जजमेंट के आप अपने स्टीयरिंग के हिसाब से जजमेंट ले सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ राइट साइड का जजमेंट। तो दोस्तों ये देखिए सेम तरीका मैंने यहाँ पे लगाया है, गाड़ी बिल्कुल किनारे पर से निकालूंगा मैं गाड़ी का ये जजमेंट बताकर, ठीक है, इसके सहारे से लेके। ये देखिए ये चीज़ के हिसाब से मैं लेके चल रहा हूँ और बिल्कुल गाड़ी इसके पास आ गई। ये देखिए ओ आर वी एम के बिल्कुल पास से मैं निकाल रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए बिल्कुल पास से गाड़ी शीशे में आपको दिख रहा होगा निकल गई। तो ये सेफ डिस्टेंस आप इसे कह सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर आप बिगनर्स हैं तो आप इससे ज़्यादा चिपकाने की कोशिश ना करें, वरना गाड़ी में स्क्रैच वगैरह ही पड़ सकता है। तो लेफ़्ट साइड का और राइट साइड का हो चुका है। अब मैं आपको गाड़ी के फ्रंट साइड का जजमेंट दिखाता हूँ। पहले मैं उस खंबे के पास चलता हूँ। ये देखिए मैं इससे बिल्कुल लगाकर गाड़ी आपको खड़ी करके दिखाता हूँ पहले, ठीक है। बिल्कुल थोड़ा सा दो तीन इंच का डिफरेंस होगा गाड़ी के और खंबे के बीच में, लेकिन आपको ऐसे नहीं करना है, ठीक है। आपको मैं अभी थोड़ा सा बैक करता हूँ। ये देखिए आपके लिए अगर आप बिगनर्स हैं तो आपके लिए ये गैप जो है वो आपके लिए बिल्कुल मतलब ठीक है। इससे ज़्यादा आप चिपकाने की कोशिश ना करें, अगर जाम वगैरह में कोई गाड़ी पीछे लेगी तो आपकी में लग भी सकती है। तो ये मैं सेफ डिस्टेंस इसे कहूँगा। आपको बाहर की तरफ से दिख रहा होगा कि कितना डिस्टेंस अभी बचा हुआ है, ठीक है। अगर इसकी जगह पर आप जाम में चल रहे हैं, गाड़ी के पीछे किसी के गाड़ी के पीछे चल रहे हैं, तो आपको मैं सेफ डिस्टेंस क्या है वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो दोस्तों Front side judgment मैं आपको इस ट्रैक्टर की ट्रॉली जो खड़ी है इससे करके दिखाता हूँ। ये देखिए अभी जैसे हम किसी जाम वगैरह में या कहीं पर भी हम खड़े हुए हैं और बिल्कुल मतलब हमें पास से गाड़ी निकालनी है या कुछ भी मतलब हमें कहीं सी दीवार के सहारे खड़ी करनी है या, तो ये देखिए अब मुझे मेरे ये जो वाइपर है, ये इससे वो जो है ट्रैक्टर का जो पार्ट है ट्रॉली का, वो दिखना बंद हो गया है, ठीक है। तो ये सेफ डिस्टेंस है, मैं यहीं गाड़ी रोक लूँगा, इससे आगे मैं नहीं जाऊँगा। वैसे मैं इससे भी आगे जा सकता हूँ, लेकिन मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप इससे ज़्यादा ना जाएँ। और अगर कहीं अगर आपको थोड़ा बहुत आगे पीछे करना पड़ जाए तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस है अभी, आप यहाँ तक भी जा सकते हैं, लेकिन ये सेफ डिस्टेंस नहीं है। वो ज़रा ही पीछे करेगा तो आपकी गाड़ी टच हो जाएगी, ठीक है। तो आप इतना ना रखें, बस अपने वाइपर का और ट्रैक्टर का जो ट्रॉली का पार्ट है, ये देखिए, ये ये सेफ डिस्टेंस है, आप यहीं तक ही जाएं, इससे ज़्यादा ना जाएं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अभी मैं आपको बैक साइड का जजमेंट का दिखाता हूँ। अगर आपको शीशे में दिख रहा होगा, पीछे एक लोहे का पिलर है, आपको साइड कैमरे में भी दिख रहा होगा, अभी मैं दिखा दूंगा आपको, साइड में दिख रहा होगा। तो मैं इसे टच करके दिखाता हूँ, बिल्कुल गाड़ी इसके बिल्कुल पास खड़ी करके दिखाता हूँ। ये देखिए, मैं यहाँ पर चलूँगा अपने सेंसरों के हिसाब से। ये देखिए, अभी मेरे सेंसर आवाज़ कर रहे हैं, मैं इससे थोड़ी दूर हूँ, ठीक है। यहाँ मेरे सेंसर्स थोड़ी तेज़ आवाज़ करने लगे, मैं अब भी इसके थोड़ी और पास जा सकता हूँ। ये देखिए, अब ये ज़्यादा तेज़ आवाज़ करने लगे तो इससे ज़्यादा पास में जाऊँगा तो गाड़ी टच हो जाएगी। अभी भी हालांकि इसमें एक दो तीन इंच का गैप होगा, दो या तीन इंच का तो गैप होगा, वो आपको साइड में दिख जाएगा, लेकिन ये सेफ डिस्टेंस है, इससे ज़्यादा अगर आप जाएंगे तो ठुक जाएगी, तो इससे ज़्यादा पास ना जाएं। तो उम्मीद करूँगा आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर और किसी टॉपिक पर अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में बता सकते हैं। Thanks for watching.